Good morning, good afternoon, good evening. मैं हूं विवेक रंजन अग्निहोत्री और VRA TV पे आप सबका स्वागत है। 1863 में अमेरिका के पेंसिल्वेनिया में अब्राहम लिंकन ने एक बड़ी फेमस स्पीच दी थी, जिसमें उनने Democracy को, जिसको भारत में प्रजातंत्र, लोकतंत्र के नाम से जाना जाता है, उसको डिफाइन करते हुए उन्होंने कहा था, Democracy is a system by the people, for the people, of the people. और तब से तमाम सिस्टम्स जो पॉलिटिकल सिस्टम्स हैं, चाहे वो मोनार्कीज हो, चाहे कॉलोनियल सिस्टम हो, चाहे कम्युनिज्म हो, चाहे डिक्टेटरशिप हो, फैशिज्म हो, सब एक एक करके फेल होते गए, खत्म होते गए, लेकिन Democracy सर्वाइव करती रही। आज भी अगर आप आम आदमी से बात करें तो वो Democracy की प्रशंसा करता हुआ ही मिलेगा और कहेगा विश्व में ये सबसे अच्छा पॉलिटिकल सिस्टम है। लिंकन के इस बयान के डेढ़ सौ वर्ष बाद लिस्बन में एक इंटरनेशनल पॉलिटिकल साइकोलॉजिस्ट की कॉन्फ्रेंस चल रही थी और उसमें उसके अंत में येल, हार्वर्ड, स्टैनफोर्ड जैसी महान यूनिवर्सिटीज में पढ़े हुए एक दिग्गज साइकोलॉजिस्ट शॉन रोजनबर्ग ने अपनी कंक्लूडिंग स्पीच दी और एक पेपर पढ़ा। जब उनने अपना ये पेपर पढ़ा तो वहां पे हलचल सी मच गई और एक वाद विवाद सा खड़ा हो गया। लोग, people were stunned because Shawn Rosenberg said that democracy is dead. मैं आपको एग्जैक्टली बताता हूं। और शॉन रोजनबर्ग ने यह बोला कि Democracy जो मर रही है या मर चुकी है और जो अंततः मरने ही वाली है बहुत जल्दी, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे है? उन्होंने बोला यह मत समझिए, आप कितना भी डोनाल्ड ट्रंप को ब्लेम करें, कितना भी आप किसी को भी ब्लेम करें, लेकिन यह गलती उन प्रेसिडेंट्स या प्राइम मिनिस्टर्स की नहीं है। Democracy की डेथ के लिए अगर कोई रिस्पॉन्सिबल है तो वो है people, we the people, quote unquote he said. मतलब लिंकन ने जो कहा democracy is by the people, of the people, for the people, Rosenberg said the same people are responsible for this. और उन्होंने ये बताते हुए इसके लिए that taking democracy's place there will be a new populist kind of governments leading to something called mass democracy.
अभी जो डेमोक्रेसीज हैं इनको रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसीज बोलते हैं। He coined a new word, he said mass democracies that offer voters simple answers to extremely complex questions. And he gave example of that mass democracies are already making inroads in places like Poland, Hungary, France, Britain, Italy, Brazil, Japan, India, Israel, Turkey and United States. और इसके जो कारण उनने बताए वो था, he said कि democracy is hard work. Democracy का मतलब है बहुत कॉम्प्लेक्स इश्यूज को एक बहुत लॉन्ग टर्म प्लान के साथ इंप्लीमेंट करना, जो कि आम नागरिक के बस की बात नहीं है। जो रोजनबर्ग कहना चाह रहे हैं उसका एग्जाम्पल बताता हूं। जब भारत की Democracy का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जा रहा था सन 1947 और 50 के बीच में, तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में एक सवाल उठा था कि भारत का जो प्रियम्बल है उसमें सेक्युलर और सोशलिस्ट वर्ड ऐड करना चाहिए, that India is a secular socialist republic, democratic republic. पर तब बाबा साहब अंबेडकर ने इसका बहुत जम के विरोध किया था और उन्होंने कहा था कि लॉन्ग टर्म में अगर कल को जो नई आने वाली जनरेशन है वो कोई और पॉलिटिकल सिस्टम को अडॉप्ट करना चाहते हैं जो कि सोशलिस्ट भी ना हो और सेकुलर भी ना हो, उस स्थिति में ये एक दुविधा खड़ी करेगी और इसलिए we should give the scope for the future generations to decide what political system they want to adopt. और इसमें बहुत बहस हुई और काफी बहस के बाद लोगों ने इस बात को माना, क्योंकि Democracy में डिबेट जो है वो उसका सबसे फंडामेंटल स्तंभ है। लेकिन 1974 आते आते स्थिति कुछ यूं हो गई जिसको, अ, रोजनबर्ग मास Democracy की बात कर रहे हैं। जब श्रीमती इंदिरा गांधी की सरकार थी तो एक पॉपुलर डिसीजन उन्होंने बिना डिबेट के 2 मिनटों में ले लिया और भारत के उसी प्रीएम्बल को जिस पे 3 साल डिबेट चली थी उसको मिनटों में चेंज करके उसमें सोशलिस्ट और, अ, सेकुलर वर्ड ऐड कर दिया, जिसके कारण आज तक भारत में एक तरह की, अ, पॉलिटिकल और सोशल क्राइसिस मची हुई है और पूरा देश एक कॉन्फ्लिक्ट में रहता है। इसी डेंजर को रोजनबर्ग ने बताया है। एंड ही सेड कि प्रॉब्लम जो है वो ये है कि जो सिटीजन्स हैं they should be skilled enough, they should be educated and able enough to process very complex information and data to be able to help the government take correct decisions, जो कि साइकोलॉजिकली पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इंसान जो है वो स्ट्रेट सोच नहीं सकता। इंसान जो है, सिटीजन्स जो हैं, वो कहानियों पे बिलीव करते हैं। और इसीलिए he said our brains, he says, are proving fatal to modern democracy because human beings and their minds are just not built for it. क्या आप जानते हैं, यही बात वर्षों पहले एंशिएंट ग्रीस में सोक्रेटिस ने भी कही थी। प्लेटो ने, जो कि सोक्रेटिस के शिष्य थे, अपनी बड़ी वर्ल्ड की सबसे महान बुक द रिपब्लिक में एक एग्जाम्पल देते हुए लिखा है, जो कि सोक्रेटिस और सोक्रेटिस के जो शिष्य थे एडिमेंटस, उनके बीच में एक वार्तालाप है, जिसमें सोक्रेटिस उससे पूछते हैं, who will you put in charge of a ship, मतलब एक पानी के जहाज का चार्ज तुम किसको दोगे चलाने का? तो he said that somebody who knows how to captain a ship. तो he said, and who will decide who is going to captain the ship? तो he said, people who know about maritime, naval engineering, who know about seafaring. And then he says, बहुत अच्छा एक सवाल सोक्रेटिस पूछते हैं, then why do we think that anybody should be fit to जज who should be the ruler of the country? Socrates का यह मानना था कि जो वोटिंग है, इट्स अ स्किल, ये बहुत सालों की ट्रेनिंग के बाद, जैसे कि एक जज, जैसे कि एक डॉक्टर, इन लोगों को कई साल की ट्रेनिंग के बाद, एक ऑब्जेक्टिव ट्रेनिंग के बाद एक स्किल दिया जाता है, उसी तरह से वोटिंग भी एक लंबे अरसे की ट्रेनिंग के बाद, ऑब्जेक्टिव, आ, इवैल्यूएशन के बाद लोगों को मिलना चाहिए, तभी उन्हें वोटिंग देने का अधिकार होना चाहिए। क्योंकि देश का नेतृत्व, जैसे कि आप एक जहाज का नेतृत्व एक अनस्किल्ड आदमी को नहीं देते हैं, देश का नेतृत्व करने का जो डिसीजन है ये कोई आपके इंट्यूशन या विम्स एंड फैंसीज से नहीं होना चाहिए। और आप ये देखिए, बड़े मजे की बात है कि रोजनबर्ग भी अपने आ, आ, रिसर्च में उनने ये पता किया कि most of the people in America were actually voting for people whose face they liked. और अक्सर ऐसा ही होता है, हमें कोई पसंद आ जाए तो फिर हम ये नहीं सोचते हैं कि उसकी पॉलिसी क्या है, वो देश को चलाने के काबिल है भी या नहीं। Democracies जो हैं जनरली उसमें इनबिल्ट चेक्स एंड बैलेंसेस हैं। For example, you have legislative, you have executive, you have judiciary. इनका पर्पज ये है, अगर एक कोई गलत रास्ते पे जा रहा है तो दूसरा उसको चेक एंड बैलेंस करे। और साथ में जो फोर्थ पिलर है मीडिया, और इनका पर्पज़ ये है कि Democracy में कोई भी पॉलिसी बनाने के पहले उसमें बहुत डिबेट होनी चाहिए और काफ़ी वक्त गुजरना चाहिए, ताकि जो उसका बेस्ट वर्जन है, जो कि एक लंबे वक्त तक सिर्फ एक लार्जर गुट के काम आए, इस तरह से इसकी रचना की हुई है। लेकिन जब, जब कोई फियर इंस्टिल करता है, जैसे टेररिज्म का कोई एक्ट हो और उसके लिए इट बिकम सो ईजी कि कोई सी भी पॉलिसी तुरंत बना के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से पास कर दी जाए, क्योंकि लोग इंपेशेंट हो जाते हैं। इसको बोलते हैं जब पॉपुलिस्ट लोग जो आपके इंटरनल फियर्स, भेदभाव करके लोगों में आ, आ, एक तरह का रिफ्ट और कॉन्फ्लिक्ट पैदा करके, चाहे वो रेसिज्म हो, चाहे वो कम्युनलिज्म हो, चाहे वो रीजनलिज्म हो, चाहे वो भाषा को लेके हो, चाहे जात पात को लेके हो, जब उसमें आ, एक डिवीजन क्रिएट करके, पॉपुलिस्ट बातें करके, वो बातें करके जो लोग सुनना चाहते हैं, जो एक इजी कहानी है, जो कि एक हलवाई की एक लड्डू है, ना कि एक डॉक्टर की आपको स्वस्थ रखने की रेसिपी है, ऐसे वक्त में Democracy फेल होती है और वो एक डेमोगॉगरी और एक मास Democracy बन जाती है। दोस्तों, ग्रीक लोगों का जो सबसे बड़ा फियर था, जिसको प्लेटो ने काफ़ी डिटेल में लिखा है, उनका फियर यह था कि Democracy जो है, चूंकि उस वक्त ग्रीस में काफ़ी यंग लोग थे, अब भारत जैसी ही स्थिति की अधिकतर यंग लोग थे, और उस वक्त जो थे वो अक्सर शराब बहुत पीते थे और हर तरह के व्यसन में फंसे रहते थे। उनका ये फियर था अगर ये अधिकार दे दिया जाएगा सबको तो यंग लोग जो है वो रूल करने लगेंगे। तो his fear was that democracy will not work because it would mean rule by a rule by poor, क्योंकि अक्सर आप देखिए most of the democracies are lot of poor people जो एजुकेटेड नहीं है, जिनका कोई वर्ल्ड व्यू नहीं है, जो ऑब्वियसली लॉ के बारे में, सोशल साइंस के बारे में, पॉलिटिकल साइंस के बारे में, जुडिशरी के बारे में, साइंस, इन सब चीज़ों के, फॉरेन रिलेशंस के बारे में, डिफेंस के बारे में कुछ जानते नहीं हैं, तो इसलिए वो जज भी नहीं कर सकते हैं कौन सी पॉलिसी अच्छी और कौन सी बुराई। तो it will become a rule by poor. Number two, he feared that it will become a rule by ignorant people, जिनको किसी चीज़ की कोई नॉलेज नहीं है, क्योंकि ऐसे लोगों की तादाद अक्सर एक राष्ट्र में ज़्यादा होती है। And it will become a rule by young, और यंग लोगों से उनको डर ये था because they are fickle minded and they were into drugs and alcohol and they didn't know where, they had no world view. तो इन तीन चीज़ों का डर था। लेकिन आप आयरनी ये देखिए कि आज इवन भारत जैसे देश में, जहां पे कि वर्ल्ड की सबसे ज्यादा यंग पॉपुलेशन है, भारत की जो पार्लियामेंट है मैं यूके और यूएस में देखिए अगर आप, तो जो यूके है वहाँ की पार्लियामेंट की मीडियन एज है 50, मतलब जो पार्लियामेंट के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी एज है 50। अमेरिका में ये एज है 60 और भारत में ये एज है ऑलमोस्ट 55 ईयर्स, 54 और 55 ईयर्स। और सिर्फ 12% जो एमपीज हैं अभी करंट पार्लियामेंट में उनकी उम्र 40 है। दूसरी बात, ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं they are always educated, rich and old. मतलब आपकी जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है वो यंग लोगों की, लेकिन जो रूल कर रहे हैं वो है ओल्ड। आपकी मैक्सिमम पॉपुलेशन है गरीब लोगों की, लेकिन जो आपको रूल कर रहे हैं वो है एजुकेटेड। ये एक बड़ी एक पैराडॉक्स है Democracy का, और इसी का डर जो था वो सोक्रेटिस या प्लेटो को था। और यही बात शॉन रोजनबर्ग भी करते हैं कि Democracy जो है actually is a system which can not survive for long and it is dying. तो मैं अब आपको ये बताऊंगा कि क्या वो रीजंस हैं जिसके कारण Democracy इज स्लोली डाइंग। धीरे धीरे ग्रीस में Democracy समाप्त हो गई और सारे विश्व में Democracy से लोगों का विश्वास उठ गया। लेकिन Democracy की असली विक्ट्री चालू हुई 2000 वर्ष बाद फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के साथ। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद सारे यूरोप में Democracy फैलने लगी। इसको कहते हैं फर्स्ट वेव ऑफ Democracy. आप देख सकते हैं यहां, अ, ग्राफ में। और इसके बाद जो दूसरी वेव आई वो जब डीकोलोनाइजेशन चालू हुआ, जो देखा जाए तो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद चालू हुआ, जिसमें, अ, Britain, अ, France, Dutch, Spain, Spain, America ऐसी कंट्रीज जो दूसरे देशों को गुलाम बन के उन पर राज करती थी, कॉलोनाइज करके धीरे-धीरे छोड़ के जाने लगी और वो कंट्रीज Democracy में चेंज होने लगी, जिनमें भारत भी एक है। और इसके बाद Democracy की जो थर्ड वेव आई पूरे विश्व में, वो आई जब कोल्ड वॉर के बाद कम्युनिज्म फेल हो गया और यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो गया। और ये Democracy के लिए एक बहुत सुनहरा वक्त था। सन 2000 तक पहुंचते पहुंचते आप ये ग्राफ देख सकते हैं, विश्व के इन सारे देश जो कि ब्लू कलर से हैं, इन सारे देशों में इलेक्टोरल, अ, Democracy स्टैब्लिश हो चुकी थी, जिसका अर्थ ये था कि हर व्यक्ति को, देश के हर व्यक्ति को वोट देने का अधिकार है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर और इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की एक Democracy इंडेक्स है। पहली बार स्टैनफोर्ड के प्रोफेसर लैरी डायमंड ने एक शब्द का इस्तेमाल किया and he said that the world is going through a democratic recession. इसका क्या मतलब है? एक मैप देखिए। इस मैप में जो डार्क ब्लू कलर की कंट्रीज हैं, जो शायद सिर्फ आपको 2 या 2.5 मिलेंगी, सिर्फ इन्हीं कंट्रीज में आज फुल Democracy है। आपको आश्चर्य होगा देख के कि अमेरिका जैसी कंट्रीज में भी फुल Democracy नहीं है। और according to his revelation they found that today only 5% of the world population lives in full democracy. And nearly, nearly a third of the world population lives under authoritarian rule. मतलब एक तरह की तानाशाही, मतलब सिर्फ एक आदमी की बात मानी जाएगी या एक इंस्टीट्यूशन या एक ऑर्गेनाइजेशन की बात मानी जाएगी। जिस तरह से चाइना में सीसीपी, कहने को ये सब डेमोक्रेसीज हैं। और 89 ऑफ द 167 कंट्रीज आज की तारीख में देखा जाए तो सिर्फ एक कॉस्मेटिक Democracy में जिंदा है, जो कहने को तो Democracy है लेकिन वो ऐसी है कि अपने वोटर्स को, सिटीजन्स को बोला जाए कि we are giving you a right to vote, just vote and shut up. And that's exactly what's happening in the world. Most of the democracies today have become illiberal democracies. कहने को तो नॉर्थ कोरिया भी Democracy, एक्चुअली नॉर्थ कोरिया का जो पूरा नाम है वो है Democratic People's Republic of Korea. आपको मैं एक और मैप दिखाता हूं। ये जो मैप है ये वर्ल्ड में फ्रीडम ऑफ प्रेस का है, जिसको कि फोर्थ पिलर माना जाता है और जो कि एक Democracy का सबसे इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है, क्योंकि ये चेक्स एंड बैलेंस क्रिएट करता है। पर आज वर्ल्ड में कितनी फ्रीडम प्रेस को बची हुई है, इसका एग्जाम्पल ये मैप है। जरा इस मैप को एक बार फिर से ध्यान से देखिए। इसमें सिर्फ जो ब्लू कलर की कंट्रीज हैं, डार्क ब्लू की, वहीं पे टोटल फ्रीडम ऑफ प्रेस है, बाकी में नहीं। टर्की का एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहता हूं। टर्की जो कि एक Democracy है, it has become the biggest jailer of journalist. और 2016 के फेल्ड कू अटेम्प्ट के बाद यहां पे 177 मीडिया हाउसेस को बंद कर दिया गया। आज हंगरी में, पोलैंड में, इजराइल में, टर्की में, ऐसी तमाम डेमोक्रेसीज में अगर आप देखें, and most of the African countries में प्रेस फ्रीडम के नाम पे सिर्फ एक स्वांग है, एक ढोंग है, एक क्लिनिकल लेवल पे है। लेकिन अगर प्रेस, मीडिया जो सत्ता में लोग हैं उनको सकम नहीं करती है, तो वहां पे उनको जो एडवर्टीजमेंट्स मिलते हैं या तो वो बंद कर दिए जाते हैं, या उनको स्वतंत्रता छीन ली जाती है, या उन पे इनकम टैक्स रेट्स मारी जाती हैं और उन लोगों को सरकार की भाषा बोलने में मजबूर कर दिया जाता है।
और इस इंडेक्स के हिसाब से ये सिर्फ प्रेस के ही साथ नहीं है, बल्कि इन राष्ट्रों की, जो कि लगभग सारे के सारे राष्ट्र आज की तारीख में वहाँ पे जुडिशरी और तमाम ऐसी, आ, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनको आज एक तरह से मास Democracy का गुलाम बना दिया गया है और इसके कारण डेमोक्रेसीज धीरे-धीरे ख़त्म हो रही है। क्या है इसके पीछे असली कारण? आइए एक-एक करके देखते हैं। एक बार आइंस्टाइन, एल्बर्ट आइंस्टाइन, आ, यूनिवर्सिटी में जा रहे थे अपने ऑफिस में, तो एक स्टूडेंट ने उनको रोका and he said, Doctor Einstein, this year you have given a set of questions and exams exactly like the last year. Nothing has changed. जो पेपर पिछले साल आपने दिया था एग्जाम में, वही questions, exactly the same questions, और वही आपने पेपर जो है इस बार के एग्जाम में दिया है। ये no, I, I did not expect it from somebody, a Nobel laureate, Doctor Albert Einstein. Einstein thought for a second and then he said, yes, questions are the same, but my son, the answers have changed. और यही प्रॉब्लम आज Democracy का है। Democracy जिन प्रिंसिपल्स, जिन सवालों को सॉल्व करने के लिए आज से कई सौ साल वर्ष पहले जो स्वरूप लिया इसने इलेक्टोरल रिप्रेजेंटेटिव Democracy का, वो तो वहीं के वहीं है, लेकिन विश्व और विश्व में लोगों की जो समस्याएँ हैं उनके समाधान, उसके तरीके और उसके जवाब सब बदल चुके हैं। और शायद यही कारण है कि Democracy जो है एक के बाद हर कंट्री में फेल होती नजर आ रही है। हमारी I Am Buddha foundation ने Drishtikone, जो एक, अ, थिंक टैंक ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिका में, उनके साथ कोलैबोरेट करके इस बार काफ़ी रिसर्च किया और तरह-तरह की बुक्स, रिसर्च पेपर्स और जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी बातों को कोलेट करके हम एक नतीजे पे पहुंचे कि क्या वो कारण है 8-10 जिनके कारण Democracy धीरे-धीरे वीक होती जा रही है। Number 1, decline of skilled experts. जब Democracy की वेव आई थी तो जो लोग जो Democracy चलाते थे वो सारे एक्सपर्ट्स थे अपने अपने सब्जेक्ट से। मतलब economy was handled by economic experts कि आज जो इकोनॉमिक्स का हम एक डिसीजन लेंगे इसका 60 साल बाद, 100 साल बाद आने वाली जनरेशंस पे क्या असर पड़ेगा, क्या ग्लोबल ट्रेंड्स होंगे, foreign relations, defence, education, health.
लेकिन धीरे धीरे बिकॉज ऑफ मास Democracy ये एक्सपर्ट्स प्रेशर के कारण, लोगों के फेवरेटिज्म के कारण, करप्शन के कारण धीरे धीरे एक्सपर्ट्स बाहर जाते रहे और वो लोग जो सत्ताधारियों के करीब थे वो लोगों को उन पर बैठाल दिया गया और कारण ये हुआ कि जो पॉलिसीज थी वो गलत थी और इसी कारण देशों का विकास, राष्ट्रों की इकोनॉमी का विकास, वहाँ के एजुकेशन का विकास, हेल्थ का विकास, ये सब धीरे धीरे रुकता गया। और आज आप देखिए इस पेंडेमिक की सिचुएशन में जब सारी दुनिया कोरोना क्राइसिस में ग्रस्त है, सबसे वीक अगर कोई इंस्टीट्यूशन है तो वो है हेल्थ। दूसरा कारण है that unskilled people influence policy means mass democracy. जो मॉब साइकोलॉजी होती है वो अक्सर किसी एक बात को पकड़ के भेड़ चाल की तरफ भागती है। इसका नतीजा ये होता है कि जो राष्ट्र का जो मीडिया होता है वो भी उन्हीं की बात कहने लगता है और जब वो उनकी बात कहने लगता है तो धीरे-धीरे इतनी नॉइज क्रिएट हो जाती है कि कई बार लगने लगता है शायद यही सत्य है। और इसलिए जो पॉलिटिशियंस हैं इस दबाव में आ जाते हैं कि मीडिया को लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए, ताकि रोज़ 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 मीडिया में उनका क्रिटिसिज्म ना हो, और इसलिए जो पॉलिसी डिसीजंस हैं वो गलत लेने लगते हैं। अब ये बात कई सालों बाद ही तय हो पाएगी कि जो पूरा लॉकडाउन है ये सही डिसीजन है कि नहीं। क-, कहीं ऐसा तो नहीं कि मीडिया ने दिन रात इसके बारे में बात करते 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 लोगों के दिमाग में इतना फियर क्रिएट कर दिया जिसके दबाव में गवर्नमेंट्स भी आ गई और पिछले चार महीने से देखिए पूरी दुनिया एक तरह से लॉकडाउन है। थर्ड जो रीजन है वो है harsh demands versus just one demand. ये मैं आपको समझाता हूं। अगर जब Democracy, जो Democracy के प्रिंसिपल्स बिल्कुल गलत नहीं है, Democracy के प्रिंसिपल्स बहुत ही यूनिक और बहुत अच्छे हैं। अगर Democracy के प्रिंसिपल्स को माना जाए तो ये उम्मीद करता है आम, अ, जो सिटीजन्स हैं उनसे बहुत हार्श डिमांड्स, मतलब उनसे एक टफनेस उम्मीद करता है, जैसे patience, long debate, participation, understanding of complex subjects, education. लेकिन ये बहुत कठिन काम है, लोग इतना टॉलरेट नहीं करना चाहते। ये डिमांड करता है कि आप जो डाइवर्सिटी है, जो अलग-अलग तबके के, रिलीजन के, फेथ के लोग रहते हैं, उन सबको रिस्पेक्ट करें। आप एक सिटीजन होने का दायित्व पूरा करें, मतलब आप टैक्स सही टाइम पे दें। अगर किसी चीज़ को करने में आपसे कोई डिले हो गया और उसमें आपको छः महीने लगने वाले हैं, आप उसको पूरा करें, जहाँ पेनल्टी है वो दें।
छोटी छोटी चीजें, आप क्यू में खड़े हों, आप जोर जोर से पब्लिक में ना बोलें, आपके कारण किसी को प्रॉब्लम ना हो, ये सब चीजें। लेकिन इंसान का नेचर ऐसा नहीं है। इंसान को क्विक फिक्स चाहिए, इंसान क्यू तोड़ के आगे बढ़ना चाहता है। और इसलिए डेमोक्रेसीज में धीरे धीरे जो लीडर्स हैं उन लोगों ने एक बड़ा अच्छा तरीका अख्तियार किया, और वो तरीका है just demand only one thing from the people, which is loyalty. और इसलिए लॉयल्टी के नाम पे, क्योंकि उसमें कुछ करना नहीं पड़ता है, सिटीजन से वो लॉयल्टी मांगते हैं और बदले में कहते हैं आपको कुछ नहीं करना है। और इसीलिए most of the democracies are today suffering from corruption, suffering from lethargy, suffering from no growth, no intellectual, emotional और सोशल मॉरलिस्टिक ग्रोथ, क्योंकि लॉयल्टी जो है सबसे इजी चीज है। चेंज ऑफ टेक्नोलॉजी, इस दुनिया में सोशल मीडिया और इंटरनेट इतनी फास्ट स्पीड से बढ़ा कि Democracy और कोई भी दुनिया का political system couldn't cope with it. Social media आज Democracy का इतना इंपॉर्टेंट अंग बन गया है कि हर कोई जो है वो सोशल मीडिया के लिए परफॉर्म कर रहा है। और इसका, इस कारण का मैंने नाम रखा है people who don't, people who don't know believe they know because of social media and force those who know in believing they don't know. इसका मैं आपको एक उदाहरण बताता हूं, एक छोटी सी कहानी बताता हूं। एक आदमी ने मछली की दुकान खोली और उसने सामने एक बड़ा बोर्ड लगाया, फ्रेश फिश सोल्ड हियर। अगले दिन वहां से एक आदमी निकला, उसने कहा यह क्या बेवकूफी का बोर्ड लगाया है, fresh fish sold here, fish तो फ्रेश ही बिकती है, तो ये फ्रेश वर्ड क्यों लगा रखा है? इट मेड सेंस. और उसने फ्रेश वर्ड हटा दिया और सिर्फ लिख गया फिश सोल्ड हियर। कुछ देर बाद एक दूसरा आदमी आया, उसने कहा ऑफ कोर्स फिश यहीं तो बिकती है, तो ये हियर क्या लगा रखा है, फिश सोल्ड इतना काफी है। और ये बात सही थी, उसने हियर हटा दिया क्योंकि दुकान में तो बिक रही थी। अगले दिन एक अगला आदमी आया, उसने कहा फिश सोल्ड का क्या मतलब है, फिश बिकती ही तो है, फिश कोई तुम बांट तो रहे नहीं हो, तो सोल्ड क्यों लिख रखा है? तो उसने सोल्ड भी हटा दिया। अब सिर्फ वहां फिश लिखा हुआ था। अगले दिन एक अगला आदमी आया और उसने बोला यार मजाक बना रखा है, फिश की खुशबू तो बहुत दूर दूर तक आती है, इसकी बदबू, और पूरे बाजार में एक ही दुकान है मछली की, कोई भी सूंघ के आ सकता है, ये फिश लिखने का क्या मतलब है? तो उसने फिश शब्द भी हटा दिया। और उसके अगले दिन फिर एक आदमी आया, उसने कहा यह कैसी दुकान है, मछली बेचते और यहां लिखा भी नहीं है कि फ्रेश फिश सोल्ड है।
कहने का मतलब यह है कि आज Democracy जो है it has become an opinion market. हर आदमी दो मिनट रिसर्च करके ये डिसाइड कर लेता है क्या सही है क्या गलत है, और वो गवर्नमेंट की किसी भी पॉलिसी में लीडर्स कोई भी डिसीजन लेते हैं उसके ऊपर इसके पहले डिसीजन लें, इतनी चर्चाएँ होने लगती हैं उसके ऊपर कि everything has become how to manipulate opinions. Media भी यही कर रहा है, जुडिशरी भी यही करती है, लेजिस्लेचर भी यही करता है, एग्जीक्यूटिव भी यही करती है, जो इंटेलेक्चुअल्स हैं वो भी यही कर रहे हैं। हर आदमी जो है इस अटेंशन इकोनॉमी में ओपिनियंस अपनी साइड रखना चाहते हैं, और यही कारण है कि आज हर आदमी, चाहे वो आईएएस ऑफिसर हो, चाहे आईपीएस ऑफिसर हो, पुलिस हो, म्यूनिसिपैलिटी हो, कोई भी हो, they want to look good in people's eyes, they want to have good opinions about themselves. और जहां ज़्यादा ओपिनियंस होती हैं, जो लोग ज़्यादा ट्रेंड करते हैं, उनके फेवर में वो डिसीजंस लेते हैं। और we are stuck in a fresh fish sold here syndrome, या जैसा दुष्यंत कुमार ने कहा था कि प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर से लेकर आज म्युनिसिपैलिटी कॉरपोरेशन का एक कॉरपोरेटर भी सिर्फ सोशल मीडिया के लिए परफॉर्म कर रहा है, पॉलिसीज बन नहीं रही हैं, इसीलिए सारी दुनिया जो है it is stuck in no growth. मैं इसके पहले सबसे बड़ा Democracy का जो डेंजर है उस पर आऊँ, मैं आपको छोटी-छोटी चीज़ें और बताना चाहता हूँ जो कि सोशल मीडिया का जो ये पूरा का पूरा जो सोशल मीडिया के कारण Democracy में डेंजर है। एक तो ये इंस्टेंट वाहवाही यानी मैकडोनल्ड पॉलिटिक्स, दूसरा जिसको मैं कहता हूँ अटैक पॉलिटिक्स, मतलब हर कोई एक दूसरे पे अटैक करने पे लगा है, आउटरीच करने पे लगा है, इसलिए पूरा का पूरा जो सिस्टम है उसका ध्यान आज पॉलिसी मेकिंग, आम आदमी का उत्थान, एजुकेशन, हेल्थ ऐसी चीज़ों पे नहीं है, बल्कि किसी तरह से अटैक से बचना या तो डिफेंस मोड में जाना या रिवर्स अटैक करना। तीसरा है problem politics. Today because of social media everybody has become an activist. हर कोई आदमी जो है कोई ना कोई प्रॉब्लम लेके खड़ा हो गया है, और इसीलिए जो पॉलिटिशियंस हैं वो आइडेंटिटी पॉलिटिक्स को भुला भुनाते हैं। हर आदमी औरतों की अलग पॉलिटिक्स, बच्चों की अलग पॉलिटिक्स, गरीब की अलग पॉलिटिक्स, रईस की अलग पॉलिटिक्स, अलग कलर, अलग जाति, अलग सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी की अलग पॉलिटिक्स, और तो और जैसे आईटी अगर इंडस्ट्री है उसमें भी बेंगलोर वालों की अलग पॉलिटिक्स, हैदराबाद वालों की अलग, हर कोई आज आइडेंटिटी पॉलिटिक्स लेके खड़ा हुआ है। इसी कारण आज भारत जैसे देश में रिजर्वेशन सिस्टम आगे बढ़ाना चाहिए या नहीं बढ़ाना चाहिए, उसकी क्या मेरिट्स हैं, क्या डीमेरिट्स हैं, उसके कारण देश को लाभ हो रहा है या नुकसान हो रहा है, इस पर कोई चर्चा नहीं करना चाहता है, क्योंकि उसमें इतनी सारी आइडेंटिटीज इन्वॉल्व हैं, कोई स्टेटस को को डिस्टर्ब नहीं करना चाहता है। और ये एक्टिविज्म पॉलिटिक्स जो है, इसके कारण आज दुनिया की ज़्यादातर कंट्रीज में एक स्टेटस को सा बन गया है।
नेक्स्ट है कॉम्प्रोमाइज Democracy. इसका मतलब यह है कि हर कोई जो है कॉम्प्रोमाइज करने पे तैयार हो जाता है। आज आप ज़्यादा प्रेशर डाल दीजिए, कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। जैसे अभी बॉम्बे में कुछ दिनों में लॉकडाउन हटने वाला है, लेकिन अगर कोई ग्रुप सोशल मीडिया में बहुत आउटरीच करे, फिर उसको मीडिया भी पकड़ लेगा और एक तरह का नेक्सस बन जाएगा, और उसके अगेंस्ट अगर वो लोग आउटरीच करेंगे तो आप लिख के ले लीजिए कि वो लोग, आ, लॉकडाउन को हटाएंगे नहीं। नेक्स्ट है एंगर पॉलिटिक्स। ये जो आउटरीच और एंगर की जो पॉलिटिक्स है, हर आदमी गुस्से में और प्रोटेस्ट कर रहा है, जो सामने वाले को गाली दे रहा है, इसके कारण क्या हुआ है कि पॉलिटिशियंस ने डिसीजन लेना बंद कर दिया है। And last but not the least, जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है वो ये है कि Democracy में जो सबसे बड़ा पेट्रियाटिक एक्ट है वो है एक्सेप्टेंस ऑफ डाइवर्सिटी। लेकिन आज because of this outrageous nature of democracy, because of this, uh, uh, anger politics, because of identity politics, आज पेट्रियाटिज्म का मतलब हो गया है हेटिंग द अदर। आप पूरी जो पॉलिटिक्स है वो दूसरे से नफरत करने के ऊपर बेस्ड है। आप देख लीजिए, क्योंकि सोशल मीडिया का नेचर है, अगर आप सामने वाले को गाली नहीं देंगे, आप उस पर गुस्सा नहीं निकालेंगे और उसको ह्यूमिलिएट नहीं करेंगे तो आपको अटेंशन नहीं मिलेगी, और अगर अटेंशन नहीं मिलेगी तो आपकी ओपिनियन कोई सुनेगा नहीं, और जब आपकी ओपिनियन होगी तो आप और ओपिनियन वालों को अपने साथ जोड़ेंगे। And that's exactly what politicians are doing. They are making you fight with the other people, और इन रिटर्न वो आपसे कहते हैं आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ मुझे अपनी लॉयल्टी देना है। And that's what I think Rosenberg meant by mass democracy. अब मैं आपको वो बताने जा रहा हूं जो Democracy का एक्चुअली सबसे डेंजरस पार्ट है और जो पता नहीं कैसे इस दुनिया में कैसे Democracy सर्वाइव करेंगी और जो डायरेक्टली ग्लोबलाइजेशन से रिलेटेड है, and that is the cyber war. दोस्तों, ग्लोबलाइजेशन के साथ वर्ल्ड की सारी कंट्रीज को एक बात समझ में आई कि ग्लोबलाइजेशन जिस तरह से आप मार्केट, एक कंट्री का जो पूरा मार्केट है उसमें अपने प्रोडक्ट्स बेच सकते हैं, लेकिन कई सारे प्रोडक्ट्स बेचना इतना मुश्किल है क्योंकि जो उस कंट्री का कल्चर है वो अलाउ नहीं करता। इसलिए एक नई स्ट्रेटजी अपनाई गई और वो था वहाँ के कल्चर को धीरे-धीरे चेंज करना। इस तरह से शुरू हुआ एक कल्चरल वॉर का आ, आ, नया दौर। और ये जो कल्चरल वॉर था ये प्राइमरीली शुरू किया गया इंफॉर्मेशन से, इसको इन्फो वॉर भी बोलते हैं। वो ये था, एक कंट्री दूसरे कंट्री के कल्चर को इन्फ्लुएंस कर सकती है।
और ये कोल्ड वॉर से ये चालू हुआ। मैंने अपनी फिल्म the tashkent files में भी दिखाया है कि किस तरह से रशिया के केजीबी ने यूके में, इटली में, स्पेन में और ख़ास तौर पे इंडिया में सारे के सारे एकेडमिया, मतलब प्रोफेसर्स, मीडिया को अपने इन्फ्लुएंस में लेके उनको ब्राइब करके एक सोशलिज्म और कम्युनिज्म के फेवर में लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी के बारे में एक प्रोपेगेंडा क्रिएट किया। और सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने भारत की प्राइम मिनिस्टर से लेके कई सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स को भी अपने पेरोल में रख के, कांग्रेस पार्टी को अपने पेरोल में रख के इस देश की पॉलिसीज को इन्फ्लुएंस किया और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सोशलिस्ट जैसे वर्ड्स को इंक्लूड भी करवाया गया। लेकिन आज मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ इसने एक बहुत ही विलेनस रूप ले लिया है और आज ये सिर्फ इन्फ्लुएंस तक नहीं रुका है, बल्कि कंट्रीज को डिस्ट्रॉय करना, कंट्रीज को वीक करना, वहां पे इकोनॉमिक डिस्टेबलाइजेशन करना, एनार्की क्रिएट करना और तो और वहां के डेमोक्रेटिक इलेक्शंस को भी इन्फ्लुएंस करना। आपने कैम्ब्रिज एनालिटिका का नाम तो सुना ही होगा, जो कि अमेरिका के इलेक्शंस के बाद निकल के आया। आपने भारत में भी देखा होगा कि जब भारत का पाकिस्तान और चाइना के साथ कभी इशू होता है, भारत में ही तमाम लोग जो कि मीडिया में हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, पॉलिसी में हैं और देश के एलीट वर्ग में आते हैं, वही भारत के अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं। और तो और भारत की one of the most, the, the largest opposition party, वो भी कई बार ऐसी बातें करते हैं, ऐसा लगता है कहीं ये देश के दुश्मन तो नहीं। और ये विश्व की हर कंट्री में हो रहा है। अभी रिसेंटली आपने चाइना में भी देखा, सॉरी अमेरिका में भी देखा होगा, जब ब्लैक लाइव्स मैटर का सारा इशू खड़ा हुआ, उसको विद इन नो टाइम अमेरिका के जो दुश्मन आइडियोलॉजीज हैं, खास तौर पे कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी, उसने टेक ओवर कर लिया और धीरे-धीरे वो राइटिंग, लूटिंग, एनार्की में कन्वर्ट हो गया। और आज उसको अमेरिका के दुश्मन जो इस्लामिक टेररिज्म है और जो लेफ्टिस्ट टेररिज्म है, उसने टेक ओवर कर लिया है। ये सब कैसे होता है? क्या कारण है कि एक देश के लोग बहक जाते हैं, उनको समझ में ही नहीं आता है कि वो देश उनके चपेट में आ गया है। मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूं। अमेरिका में एक बहुत बड़ा, अ, चेन ऑफ स्टोर्स है जिसका नाम है टारगेट, जहां पे घर की हर एक चीज मिलती है। और ये ऑथेंटिक बात मैं आपको बता रहा हूं कोट अनकोट के साथ, ताकि इसको कोई गलत ना समझे। एक मिडिल एज आदमी टारगेट के एक मिनेसोटा के एक लोकल टारगेट में पहुंचा बहुत गुस्से में, और वहां के मैनेजर को बुला के उसने उससे बोला कि my daughter is still in high school and you are sending her coupons for baby clothes and cribs. Are you trying to encourage her to get pregnant?
और ये उसने तब बोला जब वो तंग आ गया था, उसकी बेटी के पास दिन रात प्रेगनेंसी से रिलेटेड, बच्चों से रिलेटेड और क्रिब्स और बच्चों के कपड़े और उनके निपल्स और इन सब चीज़ों के एड्स दिन रात आने लगे थे। मैनेजर को समझ में नहीं आया कि ऐसा कैसे हो रहा है और उसने कहा हो सकता है गलती से हमारे मेलर्स चले गए हों, और उसके लिए उसने उससे काफ़ी मा-, माफ़ी मांगी। और सिर्फ इतना ही नहीं, एक हफ्ते बाद और दो हफ्ते बाद उसने उसको फ़ोन किया घर पे मैनेजर ने और हाथ जोड़ के माफ़ी मांगी और काफ़ी मिन्नतें की। उसने कहा I am really really sorry, हो सकता है हमारा डेटा गलत हो गया हो, but we don't want to lose a customer, so please please accept my apologies. आप जानते हैं लड़की के बाप ने क्या बोला? He said, I had a talk with my daughter. It turns out there has been some activities in my house I haven't been completely aware of. My daughter is due in August. In fact, I owe you an apology. इसका मतलब यह है कि उस लड़की के पिता को यह पता ही नहीं था कि उसकी जो 12वीं में पढ़ने वाली बेटी है वो प्रेग्नेंट हो गई थी, लेकिन ये बात उनके पास जो टारगेट स्टोर था उनको ये बात पता थी। This is the danger looming on democracy today. दोस्तों, मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं कि पिछले जुलाई में इमाम मोहम्मद तौहीदी ने एक Twitter पे एक पोस्ट दी थी which tried to expose Ilhan Omar and her links with Qatar. The expose was shocking, and despite its revelation, the powers that have been successful in taking it out of the social media landscape completely. वो ये है कि जब भी कोई सोशल मीडिया में Democracy में Democracy के दुश्मनों के बारे में अगर कुछ लिखना चाहता है तो आप देखिए एक विधिवत तरीके से उसको Twitter हो, चाहे Facebook हो, चाहे Instagram हो, चाहे यूट्यूब हो, अब तो उसे डिलीट करवा दिया जाता है, उसे हटवा दिया जाता है। इसका मतलब कि ये जो बिग लॉबीज हैं, चाहे वो कम्युनिस्ट लॉबी हो, चाहे लेफ्टिस्ट लॉबी हो, चाहे फार राइटिस्ट लॉबी हो, चाहे वो इस्लामिक टेररिस्ट लॉबी हो, चाहे वो ड्रग कार्टेल लॉबी हो, चाहे वो काउंटरफीट लॉबी हो, ये लॉबीज अपना जो पूरा का पूरा वर्चस्व है वो भी कॉरपोरेट कंपनीज पे रखती हैं, और ये एक बहुत खतरनाक बात है। दोस्तों, Democracy का मतलब होता है progressive, to make the society progressive, मतलब सोसाइटी को आगे ले जाने का काम। और इसमें सबसे बड़ा रोल प्ले करता है एजुकेशन।
लेकिन लगातार अगर आप दुनिया के तमाम इंडेक्सेस देखें तो एजुकेशन की जो क्वालिटी है वो लगातार गिरती जा रही है। आप बताइए, आपने किसी बच्चे को देखा है जिसको स्कूल में Democracy की रियल वैल्यूज क्या है उसके बारे में पढ़ाया जाता है? क्या किसी बच्चे को एक अच्छा नागरिक बनने के लिए उसकी क्या ड्यूटीज हैं इसके बारे में पढ़ाया जाता है? क्या किसी बच्चे को यह पढ़ाया जाता है how to live, how to love, how to respect, what does it mean to have empathy, what is diversity, what does it mean to respect diversity and the voices of others, what does it mean to be patient? जो ह्यूमन क्वालिटीज जिससे एक Democracy बनती है। Democracy एक्चुअली डिक्टेटरशिप का ऑपोजिट है। आज एजुकेशन का पर्पस सिर्फ जॉब मार्केट को, आ, फीड करना है। किस तरह से कंपटीशन क्रिएट किया जाए, लोगों को कॉम्पिटिटिव बनाया जाए, लोगों को ग्रीडी बनाया जाए और लोगों को एक साइकोलॉजिकल लेवल पे वायलेंट बनाया जाए कि वो एक दूसरे को ख़त्म करने के लिए तैयार हो जाएं ताकि वो ये जॉब मार्केट की रेस में उनसे आगे बढ़ सकें। और इसी कॉम्पिटिटिवनेस को जो कि फियर, गिल्ट और इनसिक्योरिटी क्रिएट करती है, उसी को पॉलिटिशियंस एक्सप्लॉइट करते हैं आपके दिमाग में और ज़्यादा फियर क्रिएट करके। वो सांप जो आपके कमरे में है नहीं, उस सांप के बारे में बता के, और इसलिए आप डरने लगते हैं और उस डर के कारण आप उन पॉलिटिशियंस को वोट देते हैं। और सोशल मीडिया और दुनिया की जितनी ताकतें हैं वो एकजुट होके आपको अपना विक्टिम बनाती हैं। Today the biggest victim is the voter. आज इलेक्टोरेट और वोटर में इतना, इलेक्टोरेट और इलेक्टेड में, मतलब जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और जो हम लोग हैं, आप और हम, हमारे बीच में इतना बड़ा गैप क्रिएट हो गया है कि हम कितनी भी कोशिश कर लें, हमारे बीच में कम्युनिकेशन पॉसिबल नहीं है। टुडे Democracy हैज मेंट कि अगर मैं आपसे ये बोलूं कि अब भाई साहब आपकी लॉटरी निकली है तो आप कितने खुश हो जाएंगे, लेकिन मैं दूसरे ही पल आपसे ये बोलूं कि इस लॉटरी में आपको लॉ बनाना है, सोचिए क्या होगा। Today democracy has become a curse on humanity. Democracy, instead of being progressive, has become regressive. Democracy, instead of giving peace, happiness and a feeling of fraternity, is actually dividing people and making people restless and outrageous. इसके बारे में सोचिए, क्योंकि आप, आपके आने वाले बच्चे और उनके आने वाले बच्चे, इन सब के फ्यूचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी तो Democracy की ही है। Let's try to understand how we can make our democracy stronger.
दोस्तों, धन्यवाद मेरे साथ जुड़ने का। सबसे पहले मैं आपको thank you बोलना चाहता हूँ। मेरे लास्ट वीक के 10 डेडली गैंग्स ऑफ बॉलीवुड के एपिसोड को आप लोगों ने इतना प्यार और सपोर्ट दिया। It's become viral and not just viral, उसने अपने आप में बॉलीवुड में एक बहुत बड़ा डिस्कशन खड़ा कर दिया है और लोग वाकई में इस पर डिस्कस कर रहे हैं कि किस तरह से इस सिस्टम को चेंज किया जाए, और इसको मैं आप सबकी विक्ट्री मानता हूं जो आपने हमें प्यार दिया। पर एक बार फिर मैं आपको ये बताना चाहता हूं, मेरी कोशिश सिर्फ इतनी है कि वो सब्जेक्ट्स जिसमें कोई रिसर्च नहीं करता है, मीडिया जिनके बारे में बात नहीं करता है, आज हर कोई Democracy के गुणगान करता हुआ मिलेगा, लेकिन Democracy की असली वीकनेसेस क्या हैं, किस कारण Democracy खत्म हो रही है, और Democracy खत्म हुई तो हमारा भी फ्यूचर अंधकार में आ जाएगा, ये रिसर्च करके कोई आपको बताता नहीं है। मैं I Am Buddha foundation में हम बहुत कोशिश कर रहे हैं किसी तरह से इस लॉकडाउन के पीरियड में जब पूरी इकोनॉमी ठप है, फिल्म इंडस्ट्री बंद है, किसी तरह से ये कर करा के आप तक हम ये नॉलेज पहुंचाएं, क्योंकि भारतीय विचारधारा में ये माना गया है कि जो सबसे बड़ा पुण्य का काम है वो है ज्ञान को बांटना, क्योंकि ज्ञान पे किसी का कॉपीराइट नहीं है, और यही मेरी कोशिश है। इस एपिसोड में हमने Drishtikone के साथ कोलैबोरेट किया था, जो बहुत अच्छा काम करते हैं। रोज़ सुबह एक न्यूज़लेटर निकालते हैं जिसमें बहुत रिसर्च करके ज्ञान की बातें होती हैं। आप इसके एंड में उनका पता देख सकते हैं और उनको subscribe कर सकते हैं। और आप हमारी मदद दो तीन तरीकों से कर सकते हैं। या तो आप हमारे रिसर्च वॉलंटियर बन सकते हैं, अगर आप एक ऑर्गेनाइजेशन है तो हमारे साथ कोलैबोरेट करके नया रिसर्च दे सकते हैं जिस पे हम एपिसोड बना सकते हैं, या आप हमको भले ही आप ग्यारह रुपये दें, हमें पैसे डोनेट करके कोशिश कर सकते हैं कि हमारा जो ये यत्न है, जो प्रयास है, ये चलता रहे। आप सबका एक बार फिर, फिर से, अ, शुक्रिया, धन्यवाद। फिर से good morning, good afternoon, good evening, good night and जय हिंद।